अनन्त अम्बानी और राधिका मोचिंट 12 जुलाई को मुबाई में एक शांदार फंक्षिन में शादी के बंधन में बनने जा रहे हैं। महारत में इस अनोखी शादी में बहुत कुछ होने के कारण ये जोड़ा सुर्खियों में बना हुआ है। तीन जुलाई को अमबाने परिवार ने दुलहन के लिए पारंपरिक मौसालू फंक्षिन के साथ अनत और राधिका के शादी की रसम की शुरुवात की। लेकिन क्या आप जानते हैं क्या है मामेरू रसम। गुच्राती डिती रिवास के अनुसार मामेरू जिससे मौसालू के नाम से भी जाना जाता है। पारंपरिक अनुष्ठान है जिसमें दुलहन को शादी के लिए तौफे मिलते हैं और शादी से पहले की फंक्षिन के हिस्से के रूप में अपने मामा से अश्रवात लेती है। फंक्शन के दौरान मामा या मौसा दुलहन को उपहार के रूप में परंपरिक, पनेतर साड़ी, हाथी दाथ या सफेद चूड़िया, गहने, मिठाई और सूखे में भी देते हैं। ये रस्म दौरान के मामा के रिष्टेदारों और दौलहे के परिवार के बीच के रिष्टों को दर्शाती है। अंथ अमबारी और राधिका मुर्शिन्ट की मामेरू सिरमölडी अंबारी परिवार ने बुधवार शाम को मुंबाई की ऐंटिलिया में राधिका के प्री वेडिंग रसम मौुसालों का आउजिन किया पिन्हान मामेरों रस्म के बारे में आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके जरूर बताए ऐसी ही और खबरों से हमेशा बेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेर करना ना भूले